हेलो स्टूडेंट, मैं शंकर कुमार, स्वागत आप सभी का जादूगर math में। इंटरमीडिएट का sentup परीक्षा का psychology का ओरिजिनल question paper लेकर के हम आ गए हैं। जितने भी छात्र एवं छात्रा psychology का परीक्षा देंगे, फटाफट से ये psychology का जो है ओरिजिनल question paper लेकर के हम आ गए हैं। तो फटाफट से जो है आप लोग जो ये ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कर लीजिए। सत्तर ऑब्जेक्टिव रहेगा, पैंतीस ऑब्जेक्टिव आपको बनाना होता है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग जो है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको ओरिजिनल question paper लगातार दिया जाता है और आपको जो है बिहार बोर्ड फाइनल एग्जाम में भी यहाँ से हेल्प होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मनोविज्ञान, जिसका जिसका भी मनोविज्ञान है, जिस भी लड़का या लड़की का, तो फटाफट से आप लोग जो है कंप्लीट कर लीजिए ऑब्जेक्टिव। पहला ऑब्जेक्टिव हम यहाँ पे लेकर के चलेंगे। देखिए खंड ए में जो आपको यहाँ पे दिया जाएगा वो आपको ऑब्जेक्टिव दिया जाएगा। सेक्शन ए में यहाँ पे देख सकते हैं, सेक्शन ए में जो है ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहता है, ठीक है। एक से लेकर सत्तर तक यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव रहेगा। इसके बाद जो है पैंतीस ऑब्जेक्टिव आपको बनाना होता है। तो पहला क्वेश्चन हम यहाँ पे लेंगे, कह रहा है यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन मनोवैज्ञानिक विशेषता या गुण नहीं है? मनोवैज्ञानिक विशेषता या गुण नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे डियर साथियों अभिरुचि, ऑप्शन बिल्कुल जो है डी राइट उत्तर हो जाएगा। फटाफट से आप जो है आंसर शीट चाहे तो लिख सकते हैं, जल्दी जल्दी से आप लोग कॉपी निकालिए और कॉपी में आप लोग जो है फटाफट से लिखते जाइए मेरे डियर साथियों जल्दी से। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है दो नंबर में, सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण की शुरुआत किस मनोवैज्ञानिक ने की? कैटेल है, साइमन है, वेसलर है, बीने है। तो इसका राइट आंसर आपको बताना मेरे डियर साथियों, दो का आंसर हो जाएगा बीने, ऑप्शन बिल्कुल जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। आप चाहे तो फटाफट से लिख भी सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरा में दिया गया है बीने साइमन परीक्षण माप। बीने साइमन परीक्षण माप है, तो बीने साइमन परीक्षण माप जो है मेरे डियर साथियों ये हो जाएगा बुद्धि परीक्षण। क्या हो जाएगा? बुद्धि परीक्षण, ऑप्शन बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएगा तीन का। इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चार में दिया गया है रोजर्स के अनुसार आत्म का विकास होता है। रोजर्स के अनुसार आत्म का विकास होता है, तो मेरे डियर साथियों चार का आंसर हो जाएगा आपका वयस्कावस्था में, ऑप्शन बिल्कुल जो है डी राइट आंसर हो जाएगा चार का। इसके बाद यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन नंबर पाँच में निम्नलिखित में से कौन आत्म का एक प्रकार नहीं है? आत्म का एक प्रकार नहीं है, पांच का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे डियर साथियों, डी राइट आंसर हो जाएगा, संबंध हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन नंबर छः में, क्वेश्चन नंबर छः में आत्मसिद्धि की अवधारणा को प्रस्तुत किया। आत्मसिद्धि की अवधारणा को प्रस्तुत किसने किया था मेरे डियर साथियों? छः का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा रोजर्स ने, ऑप्शन बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो है क्वेश्चन नंबर सात में फटाफट से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है ओरिजिनल question paper मिलता है। तो आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। क्वेश्चन नंबर सात में आपका है यहाँ पे विचारों, प्रेरणाओं, आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों के परस्पर विरोध के फलस्वरूप तनाव का प्रकार कहलाती है। तो सात का बिल्कुल आंसर हो जाएगा कुंठा, ऑप्शन बिल्कुल जो है सी राइट आंसर हो जाएगा सात का। इसके बाद आपके स्क्रीन पे दिया गया है क्वेश्चन नंबर आठ में, कह रहा निम्नलिखित में से कौन प्रतिबल का स्रोत नहीं है? प्रतिबल का स्रोत नहीं है। आठ नंबर का आंसर आपका हो जाएगा सामाजिक सहभागिता, ऑप्शन बिल्कुल जो है आठ का डी आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ में है तो ब्राह्म आसेधक के प्रति प्रतिक्रिया को कहा जाता है। ब्राह्म आसेधक के प्रति जो है प्रतिक्रिया को कहा जाता है, तो नौ का आंसर हो जाएगा अनुकूलन। क्या हो जाएगा? अनुकूलन, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है और सामान्य तथा असामान्य में केवल अंतर होता है। सामान्य तथा असामान्य में केवल अंतर होता है। दस का आंसर हो जाएगा आपका मात्रा का, ठीक है। फटाफट से आप लोग जो है आंसर शीट चाहे तो लिख सकते हैं। हाइड्रोफोबिया का अर्थ होता है, हाइड्रोफोबिया का अर्थ होता है क्या होता है? पानी से डरना, ऑप्शन बिल्कुल ए राइट उत्तर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह में है, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्तियों के जीवन जीवन दर्शन में पाई जाती है। मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्तियों के जीवन दर्शन में पाई जाती है निश्चितता पाया जाता है। क्या पाया जाता है? निश्चितता। बारह का बी आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपके स्क्रीन पे है विश्व योग, नहीं यहाँ पे क्या रहा, विश्व योग दिवस मनाया जाता है। विश्व योग दिवस, योग का मतलब समझ रहे हैं ना, एक्सरसाइज, योग दिवस मनाया जाता है। तो तेरह का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इक्कीस जून को, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा तेरह का। इसके बाद यहाँ पे चौदह नंबर में योग एक है, योग एक है, योग क्या है मेरे डियर साथियों? योग एक प्रकार का वैकल्पिक चिकित्सा है, ठीक है। इसके बाद आपके स्क्रीन पे यहाँ पे पंद्रह नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पंद्रह का हो जाएगा मनोवृत्ति अर्जित होती है, ऑप्शन ए राइट उत्तर हो जाएगा पंद्रह का। सोलह नंबर में दिया गया है निम्नलिखित निम्नलिखित युक्तियों में से कौन सही है? निम्नलिखित युक्तियों में से कौन सही है? तो मनोवृत्ति के तीन घटक है, संज्ञानात्मक, भावात्मक एवं व्यवहारात्मक। ऑप्शन बिल्कुल सोलह का सी आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सत्रह नंबर में मनोवृत्ति का विकास सर्वाधिक प्रभावित होता है। सत्रह का बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा परिवार से, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे मेरे डियर साथियों मनोवृत्तियों के निर्माण पर सांस्कृतिक कारक की भूमिका पर बल यहाँ पे इसका हो जाएगा मेरे डियर साथियों अठारह नंबर का मीड एम मीड एवं बेनेडिक्ट ने, मीड एवं बेनेडिक्ट ने, ऑप्शन बिल्कुल अठारह का ए राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है निम्नलिखित में से कौन जो है मानसिक स्वास्थ्य का आधार है, बताइए। उन्नीस का जो आंसर होगा आपका संवेगात्मक स्थिरता, ऑप्शन बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है ध्वनि प्रदूषण का सर्वाधिक प्रभाव होता है, ध्वनि प्रदूषण का सर्वाधिक प्रभाव होता है मेरे डियर साथियों, तो 20 का आंसर हो जाएगा नींद में। क्या होता है? नींद में, ऑप्शन बी राइट आंसर 20 का हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है पर, पर्यावरणीय मनोविज्ञान अध्ययन करता है, पर्यावरणीय मनोविज्ञान अध्ययन करता है। इक्कीस नंबर का बिल्कुल हो जाएगा अंत समूह व्यवहार का ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा इक्कीस का। एक इसके बाद यहाँ पे बाईस नंबर में है, कौशल के बारे में कौन कथन सही है? कौशल के बारे में कौन कथन सही है? बाईस का आंसर आपका हो जाए कौशल के प्रशिक्षण या अनुभव से अर्जित किया जाता है, ऑप्शन इसका सी आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे चौबीस तेईस तेईस का तो हो गया मेरे डियर साथियों, तेईस का हो गया, आ, ये ये बाईस और यहाँ तेईस। चलिए संचार के संबंध में, संचार के संबंध में कौन सही है? संचार के संबंध में कौन सही है मेरे डियर साथियों? संचार का स्वरूप, इसके बाद जो है अंत सक्रिय होता है, तो ऑप्शन बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएगा तेईस का। ठीक है, याद रखना टोटली जितना भी हम बता रहे हैं इसको। इसके बाद जो है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन विशिष्ट चालक नहीं है? निम्नलिखित में से यहाँ पे क्या दिया है, थोड़ा सा धुंधला दिखाई, बालक लिखा हुआ है, सॉरी। निम्नलिखित में से कौन विशिष्ट बालक नहीं है? तो 27 नंबर का बिल्कुल जो आंसर होगा मेरे डियर साथियों आपका मानसिक दुर्बल बालक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मानसिक दुर्बल बालक, ऑप्शन 27 का ए आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपके स्क्रीन पे है बुद्धि के किनके सिद्धांत को एक कारकीय सिद्धांत कहा गया है? बुद्धि के किनके सिद्धांत को एक कारकीय सिद्धांत कहा गया है? 28 का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा Guilford, option D right answer हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है व्यक्तित्व सिद्धांत के विशेषक उपागम के अग्रणी हैं, तो कौन है? 29 नंबर का बिल्कुल हो जाएगा Allport, option D right answer हो जाएगा। बिहार बोर्ड में आपको जो यहाँ से लगभग जो है 35 ऑब्जेक्टिव पूछा जाए, क्योंकि आधा से अधिक ऑब्जेक्टिव आपको sentup परीक्षा से ही दिया जाता है, इसलिए आप लोग याद कर लीजिएगा। टाइप सी व्यक्ति का प्रतिपादन किसने किया? तीस नंबर का बिल्कुल आंसर हो जाएगा आलपोर्ट ने, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपके स्क्रीन पे मैस्लो की आवश्यकता, मैस्लो की आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत में आत्मसम्मान का स्थान नीचे से है, नीचे से है मेरे डियर साथियों, तो इकतीस का है चौथा सिद्धांत में आत्मसम्मान का स्थान नीचे से है चौथा का, ठीक है, याद रखना इकतीस का। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है व्यक्तित्व के नैतिक पक्ष का प्रतिनिधित्व करता है, तो व्यक्तित्व के नैतिक पक्ष का प्रतिनिधित्व करता है, तो बत्तीस का आंसर हो जाएगा फ्राहम हो जाएगा, ऑप्शन बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपके स्क्रीन पे तैंतीस नंबर में कह रहा व्यक्ति की अचेतन इच्छाओं को बाहर लाने की विधि कहलाती है, क्या कहलाती है? व्यक्ति की अचेतन इच्छाओं को बाहर लाने की विधि कहलाती है, तो ये कहलाती है प्रश्नावली। क्या कहलाती है? प्रश्नावली विधि, ऑप्शन बिल्कुल तैंतीस का बी आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे चौंतीस नंबर में रोसार्क स्याही धब्बा परीक्षण में श्याम श्वेता कार्डों की संख्या कितनी होती है? तो चौंतीस का आंसर हो जाएगा आपका पाँच, ऑप्शन बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे पैंतीस, चौंतीस के बाद जो है पीडीएफ में थोड़ा उल्टा पुल्टा, चलिए छत्तीस का ही बना दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। कैटे कैटोनिक, यहाँ पे क्या लिखा है? कैटेटोनिक स्टूपर, एक लक्षण है। तो 36 नंबर का आंसर हो जाएगा रूपांतर मनोविकृति का, रूपांतर मनोविकृति का। देखिए मेरे डियर साथी, यहाँ पे टोटल ऑब्जेक्टिव आपको जो है रट के जाना है। अगर अभी आप ऑब्जेक्टिव को याद कर लेते हैं तो बिहार बोर्ड में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। बिहार बोर्ड में यहाँ से आपको बहुत सारा ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, ठीक है। और आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब वगैरह नहीं किए तो फटाफट से जो है सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबा दीजिएगा और जैसे ही वीडियो डालेंगे तो आप तक पहुँच जाएगा, ठीक है।